नमस्कार किसान भाइयों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Neemuch Mandi bhav यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं मनीष धाकड़। दर्शकों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लहसुन की साप्ताहिक समीक्षा के बारे में। जैसा कि पिछले लगातार कुछ सप्ताहों से हम आपको साप्ताहिक समीक्षा दे रहे हैं और काफ़ी खुशी की और राहत वाली बात है कि जो हम आपको रिपोर्ट दे रहे हैं वो रिपोर्ट शत प्रतिशत सही भी साबित हो रही है। तो दर्शकों, आज हम फिर से बात करने वाले हैं बीते हुए सप्ताह में क्या स्थिति रही है और आने वाले सप्ताह में क्या स्थिति बन सकती है उसके बारे में। तो दर्शकों, सबसे पहले तो मैं आपसे जो हमेशा कहता हूँ वो ज़रूर कहना चाहूँगा कि ये मेरे निजी विचार हैं। जो बाज़ार की परिस्थिति बनती है, जो बाज़ार में माल आ रहा है, मंडियों में लहसुन की आवक हो रही है और जो किसानों से जानकारी मिल रही है उसके अनुसार हम ये रिपोर्ट बनाते हैं। तो दर्शकों, आप सभी से निवेदन है कि ये मेरे निजी विचार हैं, आप अपना कोई भी अगर निर्णय लेते हैं तो अपने विवेक के आधार पर ही लीजिएगा। तो दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं पिछले बीते हुए सप्ताह के बारे में। तो दर्शकों, जैसा कि आप सभी को पता है, बीते हुए सप्ताह में जो पिछला सप्ताह बीता है उसमें मात्र दो दिन मंडी चली है। उसके बाद में पुनः जो कि कोरोना कोविड नाइन्टीन की महामारी चल रही है, जिसकी वजह से वापस से मंदसौर और नीमच जो कि दो बड़ी मंडियां हैं, इनमें दस दिन का कोरोना कर्फ्यू घोषित किया गया है और इस कोरोना कर्फ्यू के चलते यहाँ पर दस दिन लगातार मंडियाँ नहीं चलेगी। और इससे पहले भी दर्शकों, उज्जैन, रतलाम इन जिलों में जो है लॉकडाउन घोषित हो चुका है। तो दर्शकों, वहाँ पर लॉकडाउन चल रहा है, वहाँ की मंडियाँ भी नहीं चल रही है। और अब इन दो जिलों में जो कि बड़े ज़िले हैं और यहाँ पर दो बड़ी मंडियाँ हैं लहसुन की, यहाँ पर भी कोरोना कर्फ्यू घोषित किया गया है दस दिन का, जिसमें कि आवश्यक वस्तुओं को छोड़ करके सभी कारोबार बंद पड़े हुए हैं। तो दर्शकों, पिछले दो दिन जो बीते थे, जो सप्ताह में दो दिन मंडी चली थी, उसमें हमने आपको उससे पहले जो साप्ताहिक समीक्षा के बारे में बताया था कि संभावना पाँच सौ हज़ार रुपये की तेजी मंदी की बन रही है। और दर्शकों, हुआ भी वही, पहले दिन तो जो बाजार खुला था वो सामान खुला और दूसरे दिन बाजारों में तेजी देखने को मिली, जिसका कारण कोरोना कर्फ्यू का लगना माना जा रहा है। क्योंकि दर्शकों, कोरोना कर्फ्यू लगने की जो संभावनाएं हैं वो बन रही थी और उन संभावनाओं को देखते हुए खरीदारी काफ़ी जोशीली देखने को मिली आखिरी दिन। तो दर्शकों, उससे बाजारों में पाँच सौ से सात सौ रुपये और किसी किसी माल में एक हज़ार रुपये तक की तेजी भी देखने को मिली थी। तो दर्शकों, ये तो थी बीते हुए सप्ताह की बात। अब दर्शकों, बात करते हैं आगे आने वाले सप्ताह की कि जब मंडियां खुलेगी तो क्या परिस्थिति बन सकती है। वैसे तो दर्शकों, आप सभी को सबसे पहले ये जरूर बताना चाहेंगे कि 10 दिन का कोरोना कर्फ्यू लगा है, लेकिन दर्शकों ये अभी नहीं कहा जा सकता है कि 10 दिन के बाद में मंडियां निश्चित रूप से चली जाएगी। हो सकता है कि इस कोरोना कर्फ्यू को अगर स्थिति कंट्रोल में नहीं आती है तो इसे और आगे बढ़ाया भी जा सके और हो सकता है कि मंडियां चल भी जाए। तो दर्शकों, आगे बढ़ता है तो उसके बाद की बात तो बाद में करेंगे, लेकिन अगर मंडियां खुलती है तो क्या संभावनाएं बन रही है वो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दर्शकों, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा दर्शकों कि दस दिन के बाद में जब मंडी खुलेगी तो दर्शकों कहीं ना कहीं बाजारों में आवक जो है ठीक ठाक लहसुन की देखने को मिलेगी, बढ़िया देखने को मिल सकती है। क्योंकि ये कोरोना कर्फ्यू जैसे जैसे सभी ओर लगता जा रहा है वैसे वैसे किसान भाइयों के मन में ये बात जरूर घर कर गई है कि ये आगे भी इसी प्रकार से चल सकता है। तो जिन किसान भाइयों को अपना माल बेचना है वो तो जल्दी से जल्दी अपना माल बेचना चाहेंगे। तो दर्शकों, हो सकता है कि आवकें अच्छी रहे और बम्पर भी हो सकती है दर्शकों, मंडी 10 दिन के बाद खुलेगी तो, लेकिन फिर भी दर्शकों भाव में कहीं से गिरावट की संभावनाएं नहीं लग रही है अगर मंडी खुलती है तो भी। क्योंकि दर्शकों उसका सबसे बड़ा जो कारण है वो ये है कि पिछले सप्ताह जब मंडी चली थी, पाँच दिन के अवकाश के बाद चली थी, मात्र उसके बाद दो दिन मंडी चली और उसके बाद में पुनः दस दिन का कोरोना कर्फ्यू घोषित कर दिया गया। तो दर्शकों माल जो है उसकी आपूर्ति बहुत कम हुई है और जहां पर हम मानते हैं कि सेंटर जहां पर हैं वहां पर भी ये कोरोना की महामारी चल रही है, लेकिन दर्शकों फिर भी जो सामान्य मांग है वो भी काफ़ी ठीक-ठाक ही देखने को मिल रही है। अगर मांग बहुत ज़्यादा कम हो जाती तो ये जो पिछले सप्ताह में दो दिन मंडी चली है इसमें भी कोई खास जोश देखने को नहीं मिलता, लेकिन दर्शकों मांग ठीक है और आपूर्ति जो है कम हो रही है। अगर दस दिन के बाद में मंडी खुलती है तो आपूर्ति कम रहेगी, क्योंकि अगर आवक बढ़कर के भी आती है तो मांग रहेगी, उसकी वजह से हो सकता है कि बाजार तेज़ देखने को मिल जाए। क्योंकि दर्शकों ये बात इससे इनकार नहीं किया जा सकता है कि कोरोना महामारी की चलते हर जगह पर लहसुन की बिक्री कमज़ोर है, लेकिन फिर भी जहां पर अगर बिल्कुल भी माल नहीं है लेकिन सामान्य मांग बनी हुई है तो वहां पर लहसुन की डिमांड बढ़ेगी और लहसुन की डिमांड बढ़ने से जो अगले मंडी चलने का दिन आएगा उस अगले दिन मंडी में जो है बाज़ारों में गिरावट की संभावनाएं नहीं लग रही है। लेकिन दर्शकों इसी के साथ साथ मैं आपसे ये ज़रूर कहना चाहूँगा, जो कि मैं लगातार आपको जब भी रिपोर्ट दे रहा हूँ तो आपको ये बात बता रहा हूँ कि दर्शकों हल्के मालों में कहीं पर भी कोई डिमांड देखने को ज़्यादा नहीं मिल रही है और मंडी में भी हम देख रहे हैं दर्शकों जो हल्के माल आ रहे हैं वो कोई ऊँचे भाव पर नहीं बिक रहे और उनमें कोई ज़्यादा बड़ी तेज़ी भी नहीं बन रही है। इसके लिए आप सभी किसान भाइयों से मेरा ये ज़रूर कहना है कि अगर आपके पास में हल्का माल है तो उसे स्टॉक में रखने से या फिर उसे ज़्यादा दिन बचा करके रखने से तो कोई सार नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन दर्शकों उसी के साथ साथ मैं आपको ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो बढ़िया माल है दर्शकों, ये 2021 जो है लहसुन में बढ़िया माल बढ़िया क्वालिटी के लिए ही आपको बहुत अच्छा रहेगा। क्योंकि दर्शकों यहाँ पर हमने देखा है मंडी जब भी चली है, जिस दिन भी चली है, स्थिति परिस्थिति चाहे कुछ भी रही हो, लेकिन दर्शकों अच्छे माल जो हैं वो काफ़ी अच्छे भाव पर बिके हैं। क्योंकि दर्शकों जब आखिरी दिन मंडी चली थी पिछले सप्ताह में, उस दिन हमने आपको बताई थी मंदसौर मंडी के लहसुन के क्वालिटी अनुसार भाव की वीडियो। उसमें आपको बताया था दर्शकों देशी क्वालिटी का, जो कि रियावन क्वालिटी का माल था, काफ़ी ज़्यादा पर्दा उसमें कमज़ोर देखने को मिल रहा था दर्शकों, लेकिन फिर भी उसकी जो वाइटनेस है, फ्रेशनेस है, वो काफ़ी बढ़िया होने की वजह से और साइज़ बढ़िया होने की वजह से वो दस हज़ार तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल तक बिका था, जिसका फ़ोटो भी आप आपकी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर के दर्शकों ये इतना ज़्यादा हल्का माल नहीं था, माल ठीक था और बढ़िया होने की वजह से बढ़िया दाम पर बिका था। और इसी प्रकार से अन्य माल भी हमने देखे हैं दर्शकों जिनका पर्दा मजबूत है और साइज अगर फूल गोला भी है और उसमें लड्डू भी अगर मिक्स है तो वो साढ़े सात हज़ार रुपये, सात हज़ार रुपये, आठ हज़ार रुपये, साढ़े आठ हज़ार रुपये तक बिक रहे हैं। तो कुल मिलाकर के दर्शकों आप सभी से हम ये ज़रूर कहना चाहेंगे कि अगर आपके पास में अच्छा माल है तो घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। और साथ ही साथ ये ज़रूर आपको बताना चाहेंगे दर्शकों कि अब आगे जो बाज़ार चलेगा अब ये जो बीता समय है इसे भूल जाइए, लेकिन अब आने वाले समय में जो है लहसुन की अगर हम बात करें दर्शकों तो लहसुन में जो है गिरावट की संभावनाएं कम लग रही है, आगे चल कर के कहीं ना कहीं तेज़ी बन सकती है। लेकिन दर्शकों इसी के साथ साथ आप सभी किसान भाइयों, दर्शक बंधुओं से हम ये अपनी ओर से ज़रूर एक निजी राय, निजी संभावना और निजी विचार जरूर व्यक्त करना चाहेंगे कि समय समय पर लहसुन में जहां पर भी आपको तेज़ी लगती है, जहां पर भी आपको लगता है कि लहसुन के भाव में बढ़ोतरी हुई है और अगर आपका मन संतुष्ट होता है तो धीरे धीरे माल को विक्रय जरूर करना चाहिए। अगर मैं अपनी बात करूं दर्शकों तो मैं भी अगर इस जगह होता तो मैं ज़रूर तेज़ी के भाव में, जो बाज़ार में तेज़ी आती है उसमें थोड़े थोड़े माल को ज़रूर विक्रय करता दर्शकों। तो ये सभी आप किसान भाई ध्यान रखिएगा कि अच्छे मालों में बाज़ार तेज़ ही रहेगा, बाज़ार यहाँ से लहसुन में घटने की संभावना बिल्कुल भी नहीं लग रही है, क्योंकि दर्शकों लगातार जो ये कोविड की महामारी है इसकी वजह से हर जगह पर लॉकडाउन वगैरह, आंशिक लॉकडाउन, कोरोना कर्फ्यू वगैरह लग रहे हैं। लेकिन दर्शकों फिर भी ये खाने पीने की चीज़ है, रोज़मर्रा में यूज़ आने वाली चीज़ है, हमारे दैनिक दिनचर्या में यूज़ आती है दर्शकों, तो इसमें कहीं पर भी हमें आगे चल कर के गिरावट की संभावनाएं नहीं लग रही है और मजबूत और कड़क जो माल है उनमें तो बाजार तेज़ रहने की पूरी संभावनाएं लग रही है। लेकिन हल्के मालों में दर्शकों ना तो अभी हाल फिलहाल में उठापटक देखने को मिल रही है, ना ही आगे चल कर के कोई ऐसी बड़ी तेज़ी की संभावना हल्के मालों में लग रही है। तो कुल मिलाकर के बढ़िया माल तेज़ रहेंगे और यहाँ से बाज़ारों में आगे चल कर के घटने की संभावनाएं नहीं लग रही है। तो दर्शकों ये थी आने वाले सप्ताह की तेज़ी मंदी की संभावनाएं जो मैंने आप सभी के साथ में व्यक्त की है। उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा और अगर आप सभी को हमारा ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो अधिक से अधिक संख्या में वीडियो को लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक किसान भाइयों तक वीडियो को शेयर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, जिससे कि आपको आगे जो भी वीडियो आएंगे उनके नोटिफिकेशन मिल जाए और आप जल्दी से जल्दी सभी जानकारियाँ देख पाएँ। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।